Lohri. Lohri is celebrated on January thirteen. This festival is mainly related to harvesting of rabi crops. बच्चों, लोहड़ी का त्यौहार हर साल तेरह जनवरी को यानी थर्टीन जनवरी को मनाया जाता है और ये त्यौहार जो है ये रबी की फसलों के कटने पर मनाया जाता है। लोहड़ी पर हम मूंगफलियाँ, रेवड़ियाँ और पॉपकॉर्न्स खाते हैं। Lohri is celebrated around the bonfire. Lohri भी आग के चारों तरफ मनाया जाता है। लोहड़ी पर सब लोग नाचते हैं, गाते हैं और खुशियाँ मनाते हैं। दशहरा। बच्चों, दशहरा भगवान राम की रावण पर विजय का प्रतीक है। Dussehra is the festival that celebrate the victory of good over evil. Dussehra को हम बुराई पर अच्छाई की जीत के प्रतीक के रूप में मनाते हैं। अभी आपने कुछ दिनों पहले ही दशहरे को सेलिब्रेट भी किया है। दशहरे के दिन रावण को जलाया जाता है। रावण को बुराई का प्रतीक माना जाता है और उसको जलाकर बुराई पर अच्छाई की जीत को दिखाया जाता है। Rakshabandhan. Rakshabandhan is the symbol of bond, care and affection among the brothers and sisters. On this day, sister tie Rakhi on brother's wrist and pray to God for the well-being of her brother. बच्चों, रक्षाबंधन जो है वो भाई बहन के प्यार का प्रतीक है। ये त्यौहार भाई बहन मनाते हैं। इस दिन बहन अपने भाई की कलाई पर राखी बांधती है और भगवान जी से अपने भाई की अच्छे के लिए, उसकी वेल बीइंग के लिए प्रेयर करती है। Gurpurab. Gurpurab is also known as Guru Nanak Jayanti. It is the major festival of Sikh. बच्चों, गुरपुरब को गुरु नानक जयंती के नाम से भी जाना जाता है और ये सिखों का मुख्य त्यौहार है। बच्चों, गुरुपुरब के दिन हम सिखों के सबसे पहले गुरु यानी गुरु नानक देव जी का बर्थडे सेलिब्रेट करते हैं। गुरु नानक देव जी ने ही सिख धर्म की स्थापना की थी। गुरुपुरब के दिन सिख सुबह के टाइम पर प्रभात फेरी भी निकालते हैं।